हेलो फ्रेंड्स हमारे चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए एक नई डिजाइन का पायदान ले करके आए हैं यह दो कलर से हमने बनाया हुआ है राउंड से पी पायदान है इसमें हमने यह 20 फंदे से बनाया है आपको के मल्टिपस से जितना भी फंदा डालना च से दोनों कलर से और जब यह नीचे का रेट से बनता है तो उपर का पिंक से और नीचे का पिंक से तो उपर का रेट से बनता है और इसमें फ्रेंड्स यह दो दो फंदे नीचे छोड़ते हैं लेकिन यह फंदे लाज तक हमें नहीं छोड़ने है जो यह उपर का यह बना जिसे यह 10 फंदे का है तो यह 10 फंदे का यहां से सुरू से ले करके यहां तक यह 10 फंदे का ही बनेगा टोटल यहीं पर हमें फंदे हर बार दो दो करके छोड़ने होते हैं सिर्फ यहां तक यह पिंग का जहां तक है जैसे यह रेड का है तो यह ही तक है यह हाफ जो उपर का इसमें हमें कोई फंदे छोड़ने नहीं होते हैं तो यह देखिए यह पिंग और रेड और रेड का है तो उपर पिंग होते हैं तो इसी में से फंदे हमें छोड़ने होते हैं अब इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं मैंने रेड और पिंक से बनाया है फ्रेंड्स आपको जो भी कलर पसंद आपको उस कलर से बना सकते हो और हमने देखिए इसके लिए 20 फंदे डालेंगे ठोड़ि पट्टी इधर को रख लेते हैं और देखिए कि इसको जैसे हम उसमें फंद्स डालते हैं इस तरह सिन्य क्रॉस यक्राउस करके लेते हैं व्यस इस तरह से डालेंगे इसको तो सलाई की उपर से निकालेंगे फिर इस पट्टि को भी इस तरह से निकाल देंगे तो यह देखे अगर आपको ऐसे पसंद है तो आप ऐसे भी डाल सकते हो यह देखे यह देखे आप इस तरह से फिड्ल सकते हो लेगिन मैं यसा ना बताती है व्यता कि दो हम जैसे फंदधर डालते है व pursuit आपको बना करके दिखा रहे हुआ है मैंने तो यस तरह से फंदार्व डालना इस वह से आपको दिखाया है कि आपको ऐसे पसंद्र था और उस तरह से झालकते हो आप इस सबसे पहले शलाए में एक नॉट लगा लेंगे यह देखे-ग क्योंकि इस तरह से फंदा डालना बहुत यह असान है जिसको फंदा नहीं डालना आता वो भी डाल सकता है एक लगा लिया फिर यह देखे इस तरह से पाटी को लेखर के यह देखें ऐसे खिज के तो इस तरह से हम इसमें दस नपने कलर से ढाल लेते हैं देखिए जितना भी बड़ा बनाना चाहते हो उतना फंदा आप डाल सकते हो यह देखिए और फंदे दोनों बराबर ही पड़ेंगे अब यहां यह रेट कलर से नौट लगा लेंगे फिर इससे भी दस फंदे हम जैसे हमने अब यह डाले थे वैसे डाल लेंगे यह देखिए हमने यह 10 फंदर डाल कर इधर भी डाल लिया रेट कलर से भी अब यह सभी फंदों को हम पहले उल्टा उल्टा बोन लेंगे फ्रेंट्स यह देखिए अगर यह सलाई को अपने साइड को करते हैं तो इसको उल्टा बोलते हैं अगर यही अगर पीछे साइड को क करते हैं यह देखे अगर यह सलाई को इस तरह से करके बुनेंगे तो यह सीधा होता है अगर इसको इस तरह से करके बुनते हैं और इसको आगे को बुनते हैं तो यह उल्टा होता है लेकिन आप सीधा बनाओ यह उल्टा बनाओ दोनों ही सिर्फ अगर सीधा बना रहे तो दो साथ से उल्टा-उल्टा बुनते हो जब भी ऐसा ही आएगा यह देखिए इस तरह से फंदर डालते हैं तो सोड़ा आराम से निकालते हैं कि सिर्फ पहली लाइन आराम से बुनते हैं नहीं तो यह खिच जाता है यह देखिए अब अगया है अब यह हमने दोनो फंदहां अलग अलग डाले ते थे यह दोनों अलग अलग हो गये अब इनको एक साथ करने के लिए देखिए अब इस पट्टी को इस तरह से दूक ले लेंगे और यह नीचे से इस तरह से बोनेंगे तो यह d Shan इन वा कि जैसे ये फंदे हमने बनाए है वैसे इलटा उलटा बुनते हुए यह पीक क्लर के फंदे को भी यह प्लेट कर लें है यह द चरह कर दो यह सभी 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 फंदे जो है उल्टा उल्टा बना लेंगे यह देखे अब इस बार यह बनाएंगे तो यह दोनों कलर के जो फंदे हैं यह आपस में जुड़ जाएंगे यह देखे इस पट्टी को ऊपर से पीछे को ले जाएंगे और डेट कलर की पट्टी को नीचे से क्रॉस कराते हुए आगे को ले आएंगे इससरे से थोड़ा सा खीज करके तो यह बिल्कुल आपस में जुड़ जाएंगा अब यह दोनों अलग अलग नहीं होंगे जैसे यह देखे यहां पर है जैसे सिलाई करते हैं यह देखे फ्रेंट्स जैसे यह सिलाई करते हैं वैसे यह आपस में जुड़ जाएंट होते जाते हैं इसी तरह से ही इन सभी फंदों को बुल लेंगे दोनों साइड से उल्टे-उल्टे की एक क्लाइन बना करके कम्प्लीट कर लेंगे इस तरह से एक रो बन करके कम्प्लीट हो जाएगा अब देखे फ्रेंड्स अब यहां से पहला फंदा उतार लेंगे यह देखे पहला फंदा उतारते हैं फिर पट्टी को अपने साइड के कर लेंगे यह देखे पहला फंदा उतारने से जैसी यह देखे यहां पर यह चोटी से बन करके आया है देखे, यह देखे, जो कि देखने में बहुत ही प्यारा लगता है, और बहुत ही फिनिशिंग आती है, इस वज़े से इस तरह से हम पहला फंदा हर बार उतारते जाएंगे, बाकी यह रेट कलर में कुछ भी नहीं करना है, इसको दोनों साइट से उल्टा उल्टा बनाते जाना है, इसमें न कोई फंदा कम करना है और नहीं ज्यादा करना है, यह फंदे ऐसे ही पूरे बनाते जाने हैं, यह देखे, फिर अपिंक कलर का बनाना है तीस पट्टी को इस तरह से आगे कुले लेंगे और नीचे से इस पट्टी पिंक कलर से बूल लेंगे, यह देखे, आप देखे फ्रेंड्स अब हर बार यहां से नीचे से यह दो-दो फंदा छोड़ देंगे, अब यहां से दो फंदा हमने छोड़ दिया और यहीं से पलट जाएंगे यह पहला फंदा आप बुनना चाहो तो बुन सकते हो लेकिन यह पहला फंदा उतार लेने से यहां पर गैप नहीं होते है इस वज़से पहला फंदा उतार लेते हैं यह देखे बागे फंदे ऐसे उल्टे-उल्टे बूल लेंगे यह देखिए यहां पे जोईन्ट के लिए फंदे को कैसे करते हैं इसको पिंग को उपर से पीछे ले जाएंगे और नीचे से रेट कलर को क्रॉस कराते हुए आगे को लाएंगे इस तरह से बुल लेंगे इस पटी को भी हमने खहीच लिया इस पटी को थोड़ा से इस तरह से खिस कई देंगे तो यहां पे काफी अच्छी फेनिशिंग आती है यह बिल्कुल भी गैप नहीं रहता है। यह देखिए अब यह देखे पट्टी यह खतम हो गई है तो इसको इसके बीच में हम अब दूसरी पट्टी इस पट्टी के बीच में रख करके ये देखे इस पट्टी के बीच में रख करके इस तरह से लपेट लेंगे तो फिर पता नहीं चलता है कि हमने पट्टी कहां से जोड़ी है ये देखे अब वापस जो ये जिस पट्टी में हमने जोड़ा था उस हमने कहां से पट्टी को जोड़ी है यह बिल्कुल भी दिखाई नहीं देते हैं यह देखिए फ्रेंड्स पहला फंदा उतार लेंगे पट्टी को अपने साइड कर लेंगे यह देखिए कि यह रेट कलर के फंदे को हमें कुछ भी नहीं करना है दोनों साइड से सिर्फ उल्टा उल्टा बनाते जाना है यह देखिए इसको इस तरह से कर लेते हैं तो यह आपस में यहां पर गैप नहीं आता है जोड़ जाता है यह देखिए पहले बार हमने दो फंदा छोड़ा था इस बार फिर हमने दो फंदा छोड़ दिया यह देखिए दो दो चार फंदे छूड़ गया वापस यह इससे पलट जाएंगे यह देखिए यह देखे वैसे क्रॉस करवा के यहां पर पट्टी को आगे कर लेंगे यह देखे इसी तरह से दो-दो करके यह सब फंदे हम छोड़ लेते हैं जैसे यह दो बार यह दो फंदे करके हमने दो-दो-चार फंदे छोड़ लिए ऐसे इन फंदों को भी छोड़ लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं यह देखे दो-दो करके हमने यह चार बार छोड़ लिया है यह देखे कैसे करते हैं पहला फंदा उतारेंगे पट्टी को अपने साइड किया यह रेट कलर के फंदे उल इसको भी छोड़ देंगे तो ये देखिए इसको कैसे करेंगे इस प़्टी को और गवे इगए इसके शाथ मैं ने यहां पर ढाटी को रेंट कलर्ड की पीछे वो कर लेंगे और यहीं से पलट जाएंगे यह देखिए और इस साइड से सभी फंदों को उल्टा-उल्टा बुल लेंगे यह देखिए फ्रेंड्स यहां पर थोड़ा अब चेंज है आप ध्यान से देखना यह देखिए हमने पहले भी बताया है कि रेट कलर के फंदे पूरे दस फंदे हैं उनको उल्टा-उल्टा दोना साइड से बुनते जाना है इसमें न कोई फंदा कम होगा और नहीं जादा होगा अब यह देखिए अब यह जैसे हमने दो दो फंदा करके छोड़ा है वैसे हर बार दो दो फंदा इसको बुनते जाएंगे यह देखें पटी को रेट कर लोगे पटी को इस तरह से कर लिया और इस पटी से ऐसे बुन लिया अब ये देखिए हमने ये दो फंदा ले लिया अब वापस यहां से पलट जाएंगे ये देखिए फिर ऐसे एक रॉस कराते वे ये देखिए इस तरह से इसको ऐसे बना लेंगे देखिए एक बार मैं और आपको बता देती हょं पहला फंद बतारहेंगे पट्टि को अपने साइट कर लिया रेट कलर के फंदे ऐसे बुने लेंगे फ्रिंट्स उस से पहले आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें लाइक करें, शेयर करें कुछ समझे में नहीं आया तो आप कमेंट करके पोच सकते हो यह देखे अब पहले उस बार हमने दो फंदा यह लिया था अब दो फंदा और ले लेंगे अब यह फ्रेंड्स देखे अब यहां पे gap आएगा क्योंकि अगर यहां ऐसे बुनेंगे तो यहां पे gap आजाएगा तो एक फंदा यहां से हम उठा लेंगे यह देखे, इसको उठा करके आगे वाले फंदे के साथ बोल लेंगे ने तो यह फंदा बढ़ जाएगा तो यह देखे, हमने यह जो फंदा उठाया आगे से फंदा ले करके इन दोनों को एक साथ बोल देंगे, फिर आगे से अब इ पलट गये सीधे साइट से जो फंदा जिस कलर कर इस बूना हूँ को उस कंड़की पटी से बोन लें ज़ीक इनगे साथ और यहा case देखेंर करुस्क्रॉस करवड़ा देकर इसी तरह से फ्रेंट्स हर बार यह दो-दो फंदा लेकर के यहां लाश्ट तक बना लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं यह देखे फ्रेंट्स जैसे हमने दो-दो करके सभी फंदे छोड़े थे वैसे हमने ले लिया है लाश्ट में दो फंदा है यह देखे गया ख़तम करने के लिए यहां पर एक फं बुन लिया तो यह सभी 10 फंदे हमने बुन लिया है जो दो दो करके छोड़े थे इन सभी 10 फंदो को बुन लिया है अब सीधे साइड से जो फंदा जिस कलर की पट्टी से बुन करके कम्प्लीट कर लेते हैं कि यह देखिए फ्रेंट्स हमने यह उल्टा उल्टा बना करके पूरा कम्प्लीट कर लिया है अब यहां से हम कलर चेंज करेंगे और फ्रेंट्स इस बात का ध्यान रखना है कि ये देखिए आप लोगों का कमेंट आया था कि आपकी कली जादा हो जाती है तो जैसे अब ये देखिए बनाना है तो इसमें देखे एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, इग्यारा ये उल्ट की जगें अल्रेड़ी 11 कली बन जाएगे देखिए तो फ्रेंट्स इह ध्यान रखना जरूरी है कि ये जो है उल्टे की रो है ये 11 रो बनने चाहिए ने तो आपकी कली ज्यादा बन जाएगे तो आपको ये ध्यान रख करके बनाना है तो ये हर बार अब जस यहां पर आग में 22 सलाई बनानी है तो 11 रो होने चाहिए अगर 11 रो आप बनाओगे तो आपकी कली बढ़ेगे नहीं अगर यह कम होगा तो आपकी कली बढ़ जाएगी फ्रेंड्स यह देखिए अब हम हमें यह फंदा बुनेंगे नहीं क्योंकि यहां से हमें दूसरे कलर की पट्टी लगा अब इसके साथ में बोल लेंगे यह दो सह बन लेंगे तो यह बन जाएगा यहां पर यह ज् y अगये लिए बिक है और यह पंधिया चलर की लेते जाएंगे, यह देखे, अब यह फंदा दोन गया, फिर दूसरे फंदे में इसको उठा लेंगे, इसके साथ बोन लेंगे, यह देखे, फिर अब यह दूसरे फंदे में इस पट्टी को दबा लेंगे, यह देखे, एक फंदे में हम यह पिंक कलर की पट्टी को इस तरह से नीचे को उतारेंगे यह देखिए इस तरह से यह देखिए अभी यह पट्टी हमें प्रिंग से बोननी है तो यह देखिए यह एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, दस यह दस फंदे हमने जो रेट के थे वो हमने पिंक से बना लिये अब यह नीचे के दस फंदे हमें यह रेट से बनाना है अब इस तलाय में हम कोई फंदे नहीं छोड़ेंगे सभी फंदों को बोल लेंगे यह देखिए जो रेट थे वो पिंक से बना लिये हमने जो पिंक है वो रेट से अब यह सीधे साइड से जो फंदा जिस कलर के पट्टी से बुना है उस कलर की पट्टी से बना लेंगे इस वॉज़से से रगाज इससे पर्टी को हमने यह उपर किया है क्योंकि दूसरे क Onur करो पर एक हम हमें सब्लाओं एसा बहुंते साइटसे लिए तक जरए को ब Titans Oh अब मैं सीजे साइड कितनी सफाई आई है इस वैसे हमने ऐसे लगाया था अब यह देखे पहला फंदा उतारेंगे पट्टी को अपने साइड कर लिया अब यह पिंक कलर के फंदों को ना कोई कम करना ना ज्यादा करना है जैसे हमने यह रेट कलर के फंदे बनाया थे यह रेट कलर का वैसे ही यह 10 फंदे, दोनों साइड से हमें बुनते जाना है, इसमें न कोई कम करना है, न ज्यादा करना है, यह देखे, अब यह देखे, रेट कलर का बुनेंगे, इस पट्टी को आगे को कर लेंगे, नीचे साइड से, यह रेट कलर की पट्टी को इस तरह से कर लेंगे, य जिससे यहां पर जैसे यह सिलाइस आ रहे है इस तरह से आता जाएगा कोई गयप नहीं आएगा यह देखे अब फ्रेंट्स जैसे हमने यह पिंक कलर की पट्टी में दो-दो फंदे नीचे साइड से छोड़े थे वैसे अब इसमें भी यह दो-दो करके फंदे छोड़ते जा दस लाएं में यह उल्टे के 5 रो बन जाएगे उल्टे की जो यह बने हुई है जैसे एक रो तो हम यहां पे जैसे 1 रो बन गई और फिर उसके बाद यह 10 रो बनता है तो इसमें देखे 1,2,3,4 पाँच रो में तो हम दो-दो करके नीचे साओ फंदे छोड़ देते हैं और फिर यह पांच रो बच जाता है यह तो एक दो तीन चार पांच पांच रो बच जाता तो जैसे दो दो करके फंदे हम छोड़े होते हैं वैसे दो दो करके फंदे नीचे को लेते जाते हैं तो इसी तरह जैसे हमने यह कली बनाए थी वैसे यह कली बना लेंगे इसी तरह से ट कि फ्रेंट्स यह दस नहीं आठ कली बन करके कंप्लीट हो जाएगे यह बस सिर्फ आपको यह ध्यान रखना है कि इसमें जो यह है ल्टे की जी रो बण हुए यह 11 बननी चाहिए अगर यह कम होगे तो आपकी कली बढ़ जाएगी अगर आप यह नरो 11 की बनाओगे तो आपको 8 में यह पाइदान बन करके पंप्लीट हो जाएगा यह देखे, अब यह फंदे बंद करते हैं, यह देखे, दो फंदे एक साथ लिया, देखे, इसको बुन दिया, वापस इसको सलाई में डाला, आगे से एक फंदा लिया, फिर वापस इसको बुन दिया, यह देखे, वापस इसको सलाई में डाला, फिर आगे से एक फंदा लिया, इन दोनों को एक साथ बुन दिया, यह देखे, यह देखे, तो यह देखे, तो यह फंदे बंद होते जा रहे हैं, ऐसे ही इन सभी फंदों को बंद कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं, देखे, यह हमने सभी फंदे बंद कर लिए अब यह दोनों ऐसे आपस में पकड़ के सिल लेंगे उल्टे सए यह लेंगे करें यहां तक न करें यह दिखें इसके लिए हमने यह बड़ी सुहीली है और वह przypad मो沒關係 अप्राइ भी लेसकते हो ये लिए या मैंससे उसकी करने से देखे बिलकुल बरावर यह राउंड से बंद करके आ रहा है देखे अब इसको यहां से सिलाई करेंगे यह देखे जो हमने यह फंदर डाला है और यह जो हमने बंद किया है यह दोनों को आपस में ले करके इस तरह से सिलाई कर देंगे यह देखे हमने यह सिंगल लि इंगेस में जिससे कि यह खुले नहीं मिल्कुल भी इधर पता नहीं चल रहा है तो ऐसे यह पूरा यहां से यहां तक इसको सिल लेते हैं यह देखिए फ्रेंट्स पूरा पैदान सिल करके कंप्लीट हो गया है देखने में बहुत ही खुबसूरत लग रहा है देखिए कितना प्यारा है और बहुत जल्दी बन करके तयार हो जाते हैं आपको यह पायदान की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं कुछ नहीं गया है दो को कितने हैं के दोफो bulbs आपको यह जो श music को क्यों है दो जजँ का दित्स नहीं समघ्प को आपको यह दोस्फोड़ को प्यानी समय का जा हुबसाशने करके आपको जा कितनी durum